तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे आलू की एकदम नए तरीके की सब्ज़ी। जब घर में कोई सब्ज़ी ना हो तो आलू तो हर घर में मिल जाता है। तो इस बार आप ये वाली सब्ज़ी ज़रूर बना के देखना। इसे हम कुकर में बनाएँगे, इसलिए ये बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए फटाफट बनाते हैं ये मज़ेदार सब्ज़ी।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ श्वेता और स्वागत है आप सभी का मेरे किचन में। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की नई रेसिपी।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आलू की स्टफिंग तैयार कर लेंगे। तो उसके लिए मैंने हाफ कप जितनी मूंगफली को रोस्ट कर लिया था और उसका इस तरह से दरदरा सा पाउडर बना लिया है, तो वही मैं ले रही हूँ यहाँ पे। और इसके साथ ही मैं यहाँ पे दो टेबलस्पून जितना नारियल का बुरादा ले लूँगी और अब एक टेबलस्पून जितना बेसन ले लूँगी यहाँ पे, हाफ टी स्पून सौंफ और वन टीस्पून तिल ले लेंगे, वाइट तिल है ये। और हाफ टी स्पून ही मैं यहाँ पे आमचूर पाउडर ले रही हूँ, वन फोर टी स्पून हल्दी और वन टेबल स्पून जितना धनिया पाउडर ले लेंगे, वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर लेंगे और नमक ले लेंगे स्वाद अनुसार और वन टेबल स्पून ही गरम मसाला ले लेंगे। इसके साथ ही मैं यहाँ पे दो टेबल स्पून ऑयल डाल दूंगी, इससे मसाले में अच्छे से बाइंडिंग आ जाएगी और इसे हम आलू के अंदर अच्छे से स्टफ़ कर पाएंगे। तो सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए बहुत ही प्यारा कलर आया है मसाले का। अब हम इस तरह के छोटे-छोटे आलू ले लेंगे, जिससे हम दम आलू बनाते हैं, बस वैसे ही आलू लेने हैं और उन्हें अच्छे से छील के और पानी में डाल दिया है मैंने ताकि वो काले ना पड़े। अब हम आलू की दोनों साइड पे कट लगा लेंगे इस तरह से। देखिए एक कट इस तरफ लगाना है और एक कट दूसरी तरफ लगाना है इस तरह से। देखिए ऐसे ऑपोजिट साइड में कट लगाना है। तो मैंने इसी तरह से बाकी सभी आलू में कट लगा लिया है। अब हम इसके अंदर मसाला भर लेंगे। तो हम एक एक आलू के अंदर इस तरह से स्टफिंग को अच्छे से भर लेंगे, अच्छे से दबा के भरेंगे। तो फ्रेंड बहुत ही यूनिक तरह की सब्जी बनकर तैयार होगी। आप एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी आपको ये सब्जी। तो बस इसी तरह से हमें सभी आलू के अंदर मसाला भरना है और ये मसाला आप बहुत सारी सब्जियों में यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैंने सारे ही आलू इस तरह से भर लिए हैं और ये बचा हुआ मसाला हम सब्जी में यूज़ करेंगे। तो मैंने गैस पर एक कुकर रख लिया है और इसमें हम तीन चम्मच जितना ऑयल डाल देंगे। जैसे ही गर्म हो जाए ऑयल, हम इसके अंदर डाल देंगे आधी चम्मच राई और आधी चम्मच ही हम जीरा डाल देंगे, एक चुटकी हींग डाल देंगे, एक तेज पत्ता डालेंगे और दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और एक इस तरह की बड़ी इलायची डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अब हम इसमें दो बारीक कटे हुए टमाटर डाल देंगे। आप चाहे तो इसमें प्याज भी बारीक कट करके डाल सकते हैं और ये बचा हुआ मसाला भी हम सारा इसी में डाल देंगे।
इससे आलू की ग्रेवी बहुत ही गाढ़ी होगी और फ्लेवर भी अच्छा आएगा। तो टमाटर को हमें मसालों के साथ अच्छे से भून लेना है। थोड़े से सॉफ्ट हो जाए टमाटर, तब तक अच्छे से भून लेंगे हम और बीच बीच में ऐसे चलाते रहेंगे। तो मसाला अच्छे से भून गया है टमाटर के साथ। अब हम इसमें गर्म पानी डाल देंगे। मैं यहाँ पे एक गिलास गर्म पानी डाल रही हूँ। आप ग्रेवी के हिसाब से गर्म पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको अगर ज़्यादा रसे वाली सब्ज़ी बनानी है तो आप पानी ज़्यादा यूज़ कीजिएगा। अब हम इसमें भरे हुए आलू डाल देंगे और इसे चम्मच से हल्का सा चला लेंगे। इसे ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। और अब हम इसके ऊपर ढक्कन लगा के एक सीटी आने तक इसे हम पका लेंगे। तो फ्रेंड्स ध्यान रखना, हमें कुकर की एक ही सीटी लेनी है, नहीं तो आलू ज़्यादा गल जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे एक सीटी आ गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और जैसे ही कुकर ठंडा हो जाए हम इसका ढक्कन खोल देंगे। तो देखिए कुकर ठंडा हो गया है। अब हम इसका ढक्कन हटा देंगे और सब्जी बहुत ही ज़्यादा सुंदर बनी है। देखिए बहुत ही ज़्यादा प्यारा कलर आया है इसका। और बस एक ही सीटी में हमारे आलू पक्के तैयार हो गए हैं। देखिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। देखो आसानी से आलू कट रहे हैं। तो अब हम इसे एक बाउल में सर्व कर लेंगे। तो फ्रेंड्स कुकर में बहुत ही कम टाइम में ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। आप हफ्ते में दो बार ये सब्ज़ी बनाकर खाएंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनी है ये सब्ज़ी और टाइम भी बहुत बचेगा हमारा। इस सब्ज़ी को आप पूरी, पराठा या रोटी के साथ भी आराम से खा सकते हैं। बहुत ही गजब लगती है ये। अब थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए हम इसके ऊपर धनिया डाल देंगे। तो फ्रेंड्स एक बार आप ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी आपको। और वीडियो अगर पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you.